ITTEHAD NEWS को देखने से पहले सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को, लाइक कीजिए और बेल आइकॉन पर क्लिक कीजिएगा। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ITTEHAD NEWS में आप सभी का खैर मकदम है। हमारे साथ मौजूद हैं दुनिया की मशहूर मारूफ शख्सियत MOULANA KALEEM SIDDIQI साहब, जो दाई इस्लाम के नाम से काफ़ी मशहूर हैं। दुनिया भर में इन्होंने सैकड़ों लोगों को इस्लाम के दायरे में लाया है। हमारे साथ मौजूद हैं, हम उनसे सवाल पूछना चाहते हैं। सबसे पहला आ, आपका हमारे चैनल पर खैर मकदम मौलाना। और ये जो मौजूदा हालात मुसलमानों के ये हिंदुस्तान में और पूरी दुनिया भर में जो हैं, इसमें दावत का काम कितना ज़रूरी है और जो मसाइल जिस तरह से आ रहे हैं, मुसलमानों को चारों तरफ से घेरने की जो कोशिश की जा रही है, इसके लिए कौन ज़िम्मेदार है?
असल में जो मौजूदा हालात हैं जो चल रहे हैं, बज़ाहिर लग रहा है कि मुसलमानों के लिए तो यकीनन हालात तंग से तंग होते जा रहे हैं, लेकिन इस्लाम और इस्लाम की दावत के लिए उतने ही साजगार होते चले जा रहे हैं हालात। ये जितने हमें लगते हैं ना, इस्लाम और इस्लाम की दावत के लिए उतने ही साजगार हालात। ये इल्म और अक्ल का ज़माना है, इल्मी अक्ली ज़हनियत को इस्लाम के अलावा कोई मुतमईन नहीं कर सकता। तो इस्लाम दीन फितरत है और सबको अल्लाह ताला ने पढ़ाया हुआ है, सारी रूहों को इकट्ठा करके अलस्तु बिरब्बिकुम, सबने कहा कालू भला, अल्लाह का पढ़ाया हुआ सबक तो बोल नहीं सकते। तो ये इस्लाम इंसान की अंदर की प्यास है। अब ये जो मुखालिफ हालात लग रहे हैं तो ये इस्लाम की कमी को हमें मुखालिफ हालात लगते हैं। किसी चीज़ की कमी उसकी मार्केटिंग के लिए मुखालिफ हालात नहीं होते, बल्कि उसके लिए आखिरी दर्जे में साजगार हालात होते हैं। ये मुखालिफ हालात कहना या दिखना हमें ऐसे ही लग रहा है कि सख्त गर्मी है, गर्म हवाएं चल रही हैं, होठों पर पपड़ियाँ जम रही हैं, ज़बानों में कांटे हैं। ऐसे वक्त में ठंडे पानी के लिए बिल्कुल मुखालिफ हालात, तो ठंडे पानी के लिए मुखालिफ हालात नहीं, ऐसे हालात हैं कि आदमी होठों पर लगाइए गिलास, पीने को तैयार है। अब इसी ज़माने में जो है इस इतने हालात साजगार हैं कि मैं अभी आपने सुना होगा वो जॉन वान मुसलमान हुए हॉलैंड के, हॉलैंड के, वो दुनिया के इस्लाम के बदतरीन दुश्मनों में सरे फहरिस्त लोगों में शुमार था उनका। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इहानत आमेज़ कार्टूनों की कप कंपटीशन मुनक़िद करने का उन्होंने ऐलान किया था। पूरी उम्मत मुस्लिमा तड़प रही थी, सांसें रुक रही थी। अर्दुगान ने, इमरान खान ने और किसने वो चाहा और बहुत कोशिश की, तो उसने जब कैंसिल किया तब सांसें आई। वो था हर बुरी चीज़ को इस्लाम से मंसूब करना उनकी तहरीक का वो था। वो इस्लाम ले आए और किसी मुसलमान ने दावत नहीं दी, बल्कि कुरान के उनका खुद उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की, उसमें बताया कि कुरान के ख़िलाफ़ किताब लिखना चाह रहा था। जब आधी किताब तैयार हो गई तो मैंने उसे पढ़ा और मैंने समझा कि मैंने तो इस्लाम के ख़िलाफ़ जितने एतराज़ात किए गए हैं उनके जवाब ख़ुद दे दिए, इसका मतलब है मुसलमान हो गया। तो किसी से कलमा भी नहीं पढ़ा उन्होंने। मैं ये कहूँ कि वो वक्त के अबू लहब, अबू जहल मुसलमान हो गया। हमारे ज़माने का अबू लहब था, वो अबू जहल था, मुसलमान हो गया। फिर अभी ये जो जिस शख्स ने कल परसों नॉर्वे में कुरान जलाया, उन्हीं की पार्टी की थी एक उमा नुएल के नाम से एक आदमी थे, उमा नुएल, बड़े वो भी थे, पादरी भी रहे वो, और उन्होंने बहुत से मिशन के लोगों से काम किया, वो किया, वो भी कुरान के ख़िलाफ़ काम कर रहे थे। दो हज़ार ख़ानदानों को उन्होंने पिछले दस साल में ईसाई बनाया मुसलमानों को, उन्होंने, उनकी बीवी ने, उन्होंने इस्लाम कबूल किया, इस्लाम की दावत के लिए वो क्या नहीं। तो अब इन हालात को अगर हम नासाजगार कहने लगे, इतने साजगार हालात को, असल चीज़ ये है कि वो हम लोगों ने, हमें हमारी ज़िम्मेदारी थी कि दीन की दावत देते, उनका हक अदा नहीं किया हमने, तो ज़ाहिर है अल्लाह जिसका हक मारा जाता है तो वो ज़ाहिर है उसको गुस्सा भी आता है, जलाल भी आता है, हैजान भी होता है। तो अगर हम उनका हक अदा करने लगें तो ज़ाहिर है मसले का हल हो जाएगा खुद ही।
ये उलमा और उम्मत के अंदर एक फासला होता नज़र आ रहा है, क्या ये आप कैसा महसूस करें?
हाँ, असल में ये तो रहा भी है, ये बहुत बड़ा वो है। हमारे एक दोस्त हैं, सीनियर I S अफसर थे, कमिश्नर से रिटायर्ड हुए थे, उन्होंने आर एस एस को अपनी खिदमत पेश की थी। उन्होंने ख़ुद बताया कि हम लोगों ने पैंसठ I S थे साथ दिए थे, तो उनमें से ग्यारह को स्पेन भेजा गया था कि नौ सौ साल स्पेन की हुकूमत कैसे ख़त्म की वहाँ से मुसलमानों को। तो उन लोगों ने तजज़िया किया था, वो यही किया था कि उलमा से अवाम को बदज़न कर दिया गया था, दूर कर दिया गया था। अब जिन लोगों से माल मिलने वाला है तो लोगों कस्टमर्स को उनसे बदज़न कर देंगे। तो अगर आप चाहते हैं कि बेलगाम में कोई गोश्त ना खाए, तो आप कहें कि सारे गोश्त वाले जो हैं कुत्ते के गोश्त पर बेच रहे हैं, तो गोश्त जिन दुकानों से माल मिलेगा तो दीन मिलेगा, दीन वालों से, दीन वालों से बदज़न हो जाए तो ये तो यकीनन बहुत बदकिस्मती की बात है। और ये इस, इस, उस पर तरफैन की इसमें ये बात है कि उलमा को भी एतमाद बहाल करने के लिए जो अवाम के ज़हन और उसका ख्याल करते हुए उनमें एतमाद बहाल करना चाहिए, इसमें कोई शक नहीं। उससे ज़्यादा उलमा की, अवाम की अपनी ज़रूरत है कि वो उलमा से वाबस्ता रहे। जी जी।
मौजूदा हालात में मस्जिदों में तज़किरे होने चाहिए या नहीं? और जैसा कि हर दौर में देखा है कि मूसा अलैहिस्सलाम है तो सामने फ़िरौन है, तो आज की तारीख में अगर देखा जाए तो मुसलमानों के दुश्मन आर एस एस संघ परिवार जैसे हैं, क्या इनका तज़किरा होना ज़रूरी नहीं है मस्जिदों?
असल में वो तज़ दुश्मन समझकर तो हमें तो दुश्मन, हमें हमारा रिश्ता जो है वो दाई और मदू का है। दाई की हैसियत तबीब की होती है, मदू की हैसियत मरीज़ की होती है असल में। तो इस अस्पताल इंसानियत का अलमिया है कि तबीब अपने मरीज़ से बदज़न हो गया, मरीज़ अपने तबीब से बदज़न हो गया।
तो वो तो हमें दहशतगर्द, गंदा, जाहिल, बुनियाद परस्त कह रहे हैं और हम उन्हें गैर हरीफ, दुश्मन, काफिर कह रहे हैं। तो असल में मरीज़ अगर बदज़न हो जाए तो कोई हैरत की बात नहीं, मरीज़ की राय भी मरीज़ होती है, मरीज़ पागल भी हो सकता है।
मुसलमान तो डरा हुआ नज़र आता है, मुसलमान तो डरा हुआ नज़र आता
जी, तो डर तो वो अपनी, देखिए उधर से मैं ये समझता हूँ खुसूसन हिंदुस्तान में भी कि वहाँ से कुछ बहुत गैर मामूली दुश्मनियाँ नहीं हैं, मुखालफतें भी नहीं हैं वहाँ पर ज़्यादा, ऐसी गैर मामूली बात नहीं है, होता रहा है हमेशा। ये जो दुश्मन, ये जो खौफ है और ये यास है, ये अपने जुल्म की वजह से अल्लाह ताला की तरफ से दिलों में बिठा दी गई है। ये जो है खूबसूरत हाल है ये कि अभी आपने सुना होगा कि वहाँ दिल्ली में जहाँ तक ये मॉब लॉन्चिंग वगैरह के वाक़यात हैं, एक तो ये है कि अक्सर सोशल मीडिया की वजह से एक क्लिप पचास दफ़ा से आती है तो हमें ऐसा लगता है, इससे ज़्यादा वाक़यात होते रहे हैं, बहुत बेहतर रह रहे हैं। तो मॉब लॉन्च, और फिर उसमें जो बहुत सी ऐसे वाक़यात होते हैं जो एक मतलब हिसार के एक इमाम साहब का है, मैंने खुद तहकीक कराई, हमारे ड्राइवर हैं उसमें, तो अट्ठारह साल पुरानी केस था, वो अब दिखाया जा रहा है। बितिया का एक केस है, वो उसमें कोई मतलब ही था, उनके अजीज़ों ने उन्हें ज़मीन है वो करके उन्हें कत्ल करा दिया, उसे भी ऐसे ही दिखा रखा है, मॉब लॉन्चिंग का है। ये जो वाक़यात हो रहे हैं तो इसकी, लेकिन उनकी तरफ से कोई ख़ास ज़्यादती मेरे लिहाज से नहीं हो रही है जो सूरत हाल है। हमारी, हमें जो दहशत है, अभी आपने दिल्ली में एक पढ़ा होगा वाक़या कि वो एक कारी साहब थे कैराना के इलाके, कैराना के लोगों से लोग थर्राते हैं नाम से, वहाँ ऐसे हर तरह के जराइम पेशा भी हैं और बहादुर लड़ाकू लोग भी हैं वहाँ पर। उस इलाके के एक बहुत बहादुर बस्ती जो समझी जाती है, वहाँ के एक कारी साहब थे, उनके साथ दो लोग थे, तो वो किसी मोबाइल की एसेसरी ख़रीदने के लिए उन्होंने वो किया उनसे, और वो नहीं, वो खोल लिया उन्होंने उसे, तो उनका मैं लेता नहीं है तो अच्छी नहीं है, कहने कि तुम्हें लेनी पड़ेगी। इस पर वो माफिया के लोग वहाँ रहते हैं, वो आपस में लड़ने लगे और इनको मारना शुरू किया, तो दो लोग इनके साथ थे वो भाग गए और उनके साथ दो लोग और आ गए, एक या दो, और उन्होंने इन्होंने मारा तो इन्होंने हाथ भी नहीं हिलाए। और इन्हें इनमें बाद में पता लगा जो लोग गिरफ्तार हुए, एक मुसलमान था, एक हिंदू भी था। एक तो उसको इस पस मंज़र में लेना कि जब वो एक मुसलमान भी था एक हिंदू भी था तो, तो एक आप आम झगड़ा था। फिर दूसरी बात ये, ये ख़तरनाक बात यह है कि मुसलमान तो शहीद भी उस वक्त तक नहीं हो सकता, शहादत का दर्जा भी, जब तक दिफा ना करे वो, और भी नहीं तो काट ले, थूक दे। शरीयत में ये नहीं है कि हाथ बंद करके एकदम हो जाए, मतलब उसे अपने दिफा का हक दिया है और दिफाई जिहाद जो है फ़र्ज़ ऐन है, इक़दामी जिहाद तो फ़र्ज़ किफ़ाया। तो ये जो वहशत और ये खौफ और ये मायूसी है, ये उनकी किसी उस ज़्यादती का नतीजा नहीं है, हमारे गुनाहों की नहुसत है असल में। उसका इलाज होना चाहिए, हमें तौबा करनी चाहिए, वहाँ से कोई ऐसी ख़ास ज़्यादती नहीं है।
है। जिहाद के फ़र्ज़ के बारे में आपने बताया, तो अब तो ऐसा किया जा रहा है, लोगों के अंदर इस तरह से तसव्वुरात आ रहे हैं कि जिहाद फ़र्ज़ नहीं बल्कि ये दहशतगर्दी है, तो इतना उसको जो है प्रोपेगेंडा किया गया है, इसके लिए कौन जिम्मेदार है?
असल में उसमें भी ये है कि वो तंजीमें जो लोग असल में लोग इस्लाम की मुसलसल बढ़ती हुई इशाअत से परेशान हैं वो, असल बात यह है। तो इस्लाम खुद, इस्लाम में आने वाले लोग मगरिब में इतने ज़्यादा हैं कि वो इस्लाम से लोगों को बचाने के लिए, इस्लाम को बदनाम करने और इस्लाम से लोगों को करने के लिए जिहादी तंजीमों के नाम पर अपने इदारे कायम कर रहे हैं वो लोग, सौ फ़ीसद। ये दाइश क्या है? ये वो उनका सौ फ़ीसद उन्हीं का वो है। और इस तरह की बहुत सी तंजीमें ऐसी हैं कि वही स्पॉन्सर करते हैं, वही सब वो करते हैं और फिर वो उनके इस्लाम इस्लाम से दूर करने का और इस्लाम से लोगों को बदगुमान करने का इंतज़ाम करते हैं। ये बात है। जो इस्लामी जिहाद है वो तो सौ फ़ीसद कंस्ट्रक्टिव और खैर खाना अमल है, जिसके अंदर उसूल हैं, ज़ाब्ते हैं, कायदे हैं। ऐन जंग के मौके पर आप बच्चों पर हथियार नहीं उठाएंगे, ऐन जंग के मौके पर इजाज़त है नहीं, औरतों को नहीं मारेंगे, बूढ़ों को नहीं कत्ल करेंगे, फसल नहीं काटेंगे, जानवरों को नहीं मारेंगे, आग नहीं लगाएंगे, पानी में नहीं डुबोएंगे। फ़ौजी अगर अपनी इबादत गाह में चला जाएगा तो आप उसका पीछा नहीं करेंगे। अब जंग कोई शहरों में तो होती नहीं, मैदान जंग में जो लोग बच्चे आए हैं, औरतें आई हैं, वो अपने मुजाहिदों का, फ़ौजियों की मदद करने आए हैं, लेकिन इस्लाम इजाज़त नहीं देता। इस्लाम में तो ऐसे उसूल हैं, तो वो बच्चों को ऐसे कत्ल कर देना, बेगुनाहों को वो कर देना, इस्लाम कैसे इजाज़त दे सकता है? किसी हाल में भी नहीं।
मौजूदा हालात में नौजवान भटकता नज़र आ रहा है, मोबाइल में उसकी यानी कि उसकी पूरी ज़िंदगी इसमें सर्फ होती नज़र आए, तो नौजवानों के लिए क्या पैगाम रहेगा?
असल में सिर्फ हम लोग तो यही कहते हैं कि दावत जो है असल में तमाम मसाइल का हल, offence is the best defence. दाई ही मुखालिफ माहौल के शर से बच सकता है। जो चीज़ आप अपने पास, कुदरत का कानून ये है कि जो चीज़ आपको चाहिए वाफर मिकदार में, उसे बांटना शुरू कर दीजिए आप, वो आपके पास ज़्यादा होती चली जाएगी। जो ये अल्लाह, ये कानून है, नेचर का कानून है। आप चाहते हैं कि लोग आपको इज्जत दें तो आप सबको इज्जत देना शुरू कर दिए, आपकी इज्जत बढ़ेगी। आप चाहते हैं कि मोहब्बतें मिले आपको तो मोहब्बतें बांटना शुरू कर दिए। आप चाहते हैं कि अदब मिले आपको तो आप दूसरों को अदब दें। आप माल चाहते हैं बहुत आए तो माल बांटना शुरू कर दीजिए, आप मालदार होते चले जाएंगे। तो दीन जितना बांटते चले जाएंगे उतना ज़्यादा वो होता चले जाएगा।
मुस्लिम नौजवान भटकता नज़र आ रहा है जो कि कौम कौम का मुस्तकबिल होता है वो।
हाँ, मुस्लिम नौजवान दावत दाई, हाँ, तो दाई जो है वो दावत, अगर दावत पर खड़े नहीं होंगे तो या तो दाई बनेंगे या मदऊ बनेंगे। अगर दाई नहीं बनेंगे तो फिर मदऊ बनेंगे, उनके असर से मुतासिर होंगे। तो हम जब दाई बन जाएंगे तो फिर खुद ही मसले का हल हो जाएगा। जी।
बहुत बहुत शुक्रिया मौलाना कलीम सिद्दीकी साहब ने अपने ख़यालात का बेबाकी के साथ इजहार किया। हम उम्मीद करते हैं, अल्लाह ताला से दुआगो है कि जो मौलाना एक काम लेकर, जो तहरीक लेकर उठे हैं कि गैरों को इस्लाम में लाने की, जो कि सैकड़ों को उन्होंने दायरे इस्लाम में लाया है, अल्लाह ताला उन्हें कामयाबी अता फरमाए। ITTEHAD NEWS देखने के लिए शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़।